छोटी छोटी कहानियां सिखाती बड़ी बड़ी बातें। आज की कहानी प्रकाश साहिब की है। कॉलेज में थे तो पप्पू के नाम से जाने जाते थे। सारे दोस्त उसको पप्पू भाई करके बुलाते थे। कुछ लोग सिर्फ पप्पू कहते थे। ग्रेजुएट हो गए, मास्टर्स किया, एम बी ए किया in business administration, double mastery हो गई, डबल एम ए हो गए। उसके बाद नौकरी करने के बजाय उन्होंने सोचा कि मैं जरा बिजनेस चालू करूं। बड़े छोटे पाए पर अपना बिजनेस चालू किया। सद्भाग्य से और पप्पू भाई की अकल से बिजनेस चल निकला और दस साल में इतना चला, इतना चला, इतना चला कि प्रकाश पप्पू प्रकाश साहेब हो गए। बिजनेस वर्ल्ड में नाम हुआ। इंटरव्यू के लिए लोग आए और इंटरव्यू लेने वाले ने पूछा, प्रकाश सर, क्या आप बताएंगे कि आपकी सफलता का राज क्या है? प्रकाश सर बोले, मेरी सफलता के तीन राज हैं। पहला राज, काम को पूरे दिल लगा करके करना। दूसरा राज, अपनी क्षमता का, अपनी एबिलिटी का, अपनी काबिलियत का पूरा का पूरा इस्तेमाल करना। और तीसरा राज, सिर्फ वेतन के लिए काम नहीं करना, काम से संतोष मिले इसलिए काम करना। इंटरव्यू लेने वाले बहुत खुश हुए और अगला प्रश्न किया, प्रकाश सर ये बताइए कि आपने ये तीनों सिद्धांतों को, तीनों प्रिंसिपल को आत्मसात कर लिया होगा। प्रकाश सर मुस्कुरा के बोले, नहीं नहीं नहीं, मैंने इन सिद्धांतों को आत्मसात पूरा का पूरा नहीं किया है, लेकिन जो लोग मेरे लिए काम करते हैं उनको ये तीनों सिद्धांत पूरे के पूरे आत्मसात करवा लिए हैं और मैं इंश्योर करता हूं कि जो लोग मेरे लिए काम करें ये तीनों सिद्धांतों का एक सौ एक परसेंट पालन करें, तीनों सिद्धांतों को एक सौ एक परसेंट आत्मसात करें। यही मेरा काम है। छोटी सी कहानी सिखाती है बहुत सारी चीजें। प्रकाश सर की थोड़ी सी निगेटिविटी है, जो दूसरों से अपेक्षा रखते हैं खुद शायद पूरा का पूरा नहीं करते, लेकिन एक बड़ा पॉजिटिव मैसेज है और मैसेज है, यदि आपको सफल होना है तो अकेले काम करने से सफलता नहीं मिलेगी। अपने साथ जो लोग काम कर रहे हैं उनकी कैपेबिलिटी बढ़ाना भी जरूरी है।
मैं खुद ये तीन सिद्धांत मानूं तो शायद पूरी सफलता हासिल नहीं होगी, लेकिन मेरी पूरी की पूरी टीम यदि ये तीन सिद्धांतों को माने तो सफलता निश्चित है। अब आप एम्प्लॉयर हैं, आप मालिक हैं, या आप एम्प्लॉई हैं, आप कर्मचारी हैं, दोनों को इस कहानी से कुछ ना कुछ तो सीखना है। तीन सौ पैंसठ कहानियों की इस सीरीज में अगली कहानी में फिर मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद, नमस्ते।